अगर आप टेरेस गार्डनिंग करते हैं तो सबसे ज़्यादा टेंशन की बात गमले ही होते हैं। लाने को तो ले आइए, लेकिन उसके वज़न को लेके सभी कोई आपको डांटेगा। तो ऐसा कुछ करना ही नहीं है, रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे। और आप अच्छे अच्छे से रिज़ल्ट सामने देख ही रहे हैं। ये देखिए सेम की बेल है, grow bag में लगी है, बोरी से बनाए हुए, और टमाटर का भी प्लांट grow bag में लगा हुआ है, बोरी से बनाए हुए। तो इसके रिज़ल्ट्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। आज के वीडियो में भी मैं आपको grow bag भरना, बनाना और plant लगाना दोनों सिखाने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो पर। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. ये रहा मनी प्लांट, ये रहा लीची का प्लांट, मैंने आपको टमाटर का प्लांट भी दिखाया, फ्लावरिंग प्लांट भी, मतलब टोटल जितने भी प्लांट्स हैं, ऐसा नहीं है कि grow bags में जो कि आप वेस्ट मटेरियल यानी कि कोई पड़ी हुई बोरी से बनाकर लगाते हैं तो वो चलते ना हो, चलते हैं और बहुत अच्छे तरीके से चलते हैं। तो आइए बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर बनाकर ही रखा हुआ है। मैं हर तरीके से grow bag बना लेती हूँ टाइम के हिसाब से। तो ये एक सिली हुई बोरी थी, इसमें ज़्यादा मुझे कुछ करना नहीं था, छोटा साइज़ भी था बोरी का। तो फिर मैंने उसमें गांठ लगा दी है, अंदर की तरफ मोड़ दिया है, ऊपर से थोड़ा फोल्ड कर दिया है और इसको ये जो मैं सब वेस्ट उठा कर लाई हूँ, कूड़ा कबाड़, उसी से मैं भर दूँगी। और ये कूड़ा कबाड़ सिर्फ नाम का है, काम का बहुत है। आजकल घर में गजक आ रही है तो उस पर तिल लगी होती है गुड़ के ऊपर और तिल से ही वो बना होता है। इसमें एक ये देखिए, ये जो प्लास्टिक निकली है, आप चाहें तो हटा दें या grow bag के नीचे डाल दें, थोड़ा सा कम देर में गलेगा आपका grow bag. और दफ्ती है, अगर गीली हो गई है तो अच्छा है और अच्छा है, जल्दी डिकम्पोज हो जाएगी, और सूखी है तो वो भी भर दीजिए। इस तरीके से ये जो बेकार का सामान था फ्री में आपके grow bag को भर देगा, लेकिन ये फर्टिलाइज़र बन जाएगा। आखिर दफ्ती भी तो लकड़ी से ही बनती है और ये पहले से डिकम्पोज होता है। और ये कागज़ जो है ना, ये कार्बन का सोर्स होता है और ये एक वेस्ट मटेरियल नहीं, ये खाद बनाने का एक ज़रिया है। और फिर मैंने इसमें देखिए जो भी मेरी पुरानी पोटुला का पर्सलेन वगैरह लगी थी, वो सब छिलके, उसकी मिट्टी झाड़ने के बाद थोड़ी मिट्टी, सूखे पत्ते, उनसे सबसे भर दिया और फंगस ना लगे उसके ऊपर मैंने राख डाल दी। अब इसके बाद मैं राइस हस्क डाल रही हूँ और थोड़ा सा गोट मैंने और डाल रही हूँ। तो फर्टिलाइज़र का फर्टिलाइज़र और एक मुट्ठी में आपका grow bag भरकर तैयार भी हो जाएगा और ये कबाड़ कबाड़ बिल्कुल नहीं लगेगा, खाद बन जाएगी, grow bag तैयार हो जाएगा और साथ में plant भी लग जाएगा और ये खूबसूरत भी लगेगा, कबाड़ नहीं लगेगा।
अब इसको आप दबा दबा कर थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए और दबा दीजिए। इतना दबा दीजिए कि आपके plant लगाने के लिए जगह बन जाए और इस पर थोड़ी सी मिट्टी भी और पड़ जाए। वो होगी हमारी बनाई हुई मिट्टी जो कि हम अक्सर करके बनाकर रख लेते हैं। तो देखिए ये बनी हुई मिट्टी है और ये भी वेस्ट ही है जो कि हम पुराने गमलों से पलटते हैं। तो वही ये मिट्टी है, मैं खाद वगैरह मिलाकर पॉलीथीन में भर के रख देती हूँ तो वो हेल्दी हो जाती है, धूप लगा देती हूँ, उससे फंगस भी निकल जाती है। वही पुरानी मिट्टी को हम इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं। तो डाल देते हैं थोड़ी सी मिट्टी। फिर मैंने कर दी इसके अंदर वाटरिंग ड्रेनेज। देखिए कितना अच्छा है, पूरी बोरी से ही पानी निकल जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। अब हम इसमें लगाएंगे wondering jew। आजकल विंटर्स में ये ख़राब हो रही है, अगर इसको आपको मल्टीप्लाई करना है तो इन्हीं पौधों को फेंकने की बजाय मल्टीप्लाई कीजिए। मैंने इसी के लिए ख़ास कर के ये grow bag बनाया हुआ था। कंटेनर इस टाइम अवेलेबल नहीं था, छोटे से कप में मैंने इसको ग्रो किया हुआ था, छोटी सी कटिंग के साथ। अब ये अच्छी नहीं लग रही है, बेजान सी लग रही थी, तो फिर मैं इसकी जड़ें देख देखिए निकाल ली हूँ और मिट्टी के अंदर थोड़ा सा दबा देंगे सेंटर से। और उसके बाद आप आसपास की टहनियों को इस तरीके से मिट्टी के ऊपर रख दीजिए, रूटिंग हो जाएगी। ख़राब पत्तों को हटा दिया है मैंने और फिर उसके बाद छोटी-छोटी सी कटिंग आसपास करके लगा दी है, तो grow bag खूबसूरत लग ही रहा है। एरोप्लेन गुजर रहा था, आवाज़ को अवॉइड कीजिएगा। ये जो कप है खाली, इसमें जो मिट्टी बची है उसमें आप रीग्रो कर सकते हैं कुछ और भी। तो फिर इस तरीके से मैंने सेव कर लिया wondering jew को। मेरा बहुत प्यारा plant है ये, ये भी एक सक्लेंट होता है और इस grow bag में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, वाइट grow bag और इसके पर्पल कलर के पत्ते, यानी कि गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगेंगे। और उससे पहले मैंने एक सक्लेंट ये ग्रो किया हुआ था, वो भी इस grow bag में। कहीं से कुछ भी कचरा कबाड़ नहीं लग रहा है ना। तो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। अल्लाह हाफिज़।